अब आते हैं फरुक सियर की उर फरुक सियर सासक बनता है 1713 इसवी से 1719 इसवी के बीच और इसको सासक बनाने में सबसे बड़ा योगदान रहता है सयद बंधू ये सयद बंधू कौन है तो भारतिये छेतर के दो मुसल्मान भाई थें जिनके अंदर एक वजीर वाली सकती थी अर्थात एक सैन सकती थी जिसके सहयोग के कारण जो है फरुक सियर सत्ता प्राप करता है सयद बंधू दो भाईयों का नाम था एक भाई था अबदुल्ला खा और दूसरा भाई था हुसैन खाँ अबदुल्ला खा और हुसैन खाँ सहयद बंधू थे जिनोंने सहयोग किया किसको सासक बनाने में फरुक सियर को फरुक सियर को सासक बनाने का उन्हें इनाम भी मिला अबदुल्ला खाँ को बना दिया गया वजीर याद रखेंगे अब्दुल्ला खां को बना दिया गया वजीर और जो हुसैन खा था उसे बनाया गया मीर वक्सी जो सैन ने संबंधी कारियों की देखरे करता था तो अब्दुल्ला खां वजीर के पद पे रख दिया गया और हुसेन खां को जो है वह मीर बक्सी बना दिया गया फिर इस समय कुछ अन्य घटनाएं हुई जहां से अब्जेक्टिव बनते हैं ये बंदा बहादूर जो अभी तक आप स्टार्ट से देख रहे थे सिखो के एक नेता जो मुगलों के साथ अच्छा रिलेशन नहीं था उसे 1716 इसवी में बंदा बहादूर को फासी दे जाती है दिल्ली में तो ये कुश्चन आता है कि बंदा बहादूर को फासी किस के समय दी गई थी तो फरुक सियर के समय साथ ही साथ एक जो मैंने पिछले ही विडियो में पढ़ाए हैं आपको खास करके ये उरोपिय के आगमन में कि अंग्रेजो को 1717 में साही फर्मान दिया था फरुक सियर न तो ये एक साही फरमान आपको याद रखना है साथ ही साथ फरुक सियर ने ही राजा जैसी जो राजस्थान के राजा थे उन्हें सवाई की उपाधि दी थी और सवाई राजा जैसी के नाम से उन्हें जाना जाता है तो बस 3-4 पॉइंट है आसानी सियाद कर सकते हैं के अलावा इन्होंने क्या किया तो राजा जैसी को उपाधि दी सवाई की 1717 में अंग्रेजों को दिया साही फरमान और 1716 में दिया बंदा बहादूर को फासी की सजा बहुत आसान है चलिए अब आते हैं हमने अभी जश्चर्चा किया था